आज का वीडियो बेहद ही खास होने वाला है, क्योंकि कुछ छात्रों के लिए खुशी की लहर भी हो सकती है और कुछ छात्रों के लिए ये सैड न्यूज़ भी हो सकती है। तो वीडियो और भी महत्वपूर्ण हो जाती है आप छात्रों के लिए। अंत तक बने रहिएगा, हम लोग रिजल्ट से जुड़ी अपडेट भी जानेंगे इस वीडियो में, ठीक है। और आप लोगों के मन में यदि किसी तरह के विचार आते तो कमेंट करके बताइएगा और सब्सक्राइब वीडियो छोड़ के बिल्कुल भी मत जाना, प्रत्येक न्यूज़ पर हम लोग बारीकी से देखने वाले हैं।
कर लेना।
कल जारी होगी ओपन मेरिट, दो दिन जमा होंगे ऑफर लेटर। कुल मिला के दो दिन में आप सभी ऑफर लेटर जमा कर पाएंगे। कल जारी होगा आप सभी का open list, open merit list. तो प्यारे दोस्तों, प्रत्येक खबर पर हम लोग पैनी नज़र रखने वाले हैं, बने रहिएगा हमारे साथ, ठीक है। स्पेशल बैक की बात करें तो स्पेशल बैक परीक्षा फॉर्म भरने की अंतिम तिथि आज है, परंतु अभी तक सेकंड ईयर वाले बच्चों का रिजल्ट नहीं प्रकाशित किया गया है। उनके साथ अब क्या होने वाला है, मान के चलो किसी बच्चे को बैक लग जाता है या अपने रिजल्ट से असंतुष्ट है, परंतु यहाँ स्पेशल बैक परीक्षा फॉर्म भरने की तिथि आज है, अब अभी तक रिजल्ट प्रकाशित नहीं किया गया है सेकेंड व फ़र्स्ट ईयर वालों का, तो उन विद्यार्थियों के भविष्य के साथ क्या हो सकता है, आप गौर कीजिएगा, ठीक है। वहीं बात कर लेते हैं हम लोग दाखिला रद्द कराने से पहले। जी हाँ, दाखिला रद्द कराने से पहले देखें प्रवेश दूसरी जगह हो रहा है या नहीं, ठीक है। ये दिल्ली, नई दिल्ली की न्यूज़ है। इसका यहाँ देख लेते हैं, सीसीयू कैंपस में पहली अपने पहली ओपन मेरिट सोमवार सुबह जारी होगी। दो दिन तक छात्र छात्राएं कॉलेज ऑफर लेटर जमा करेंगे, ठीक है। सीटों के हिसाब से मेरिट जारी कर एडमिशन देंगे, ठीक है। वहीं विश्वविद्यालय के एडमिशन नियमों में कुछ बदलाव होने के चलते विश्वविद्यालय प्रशासन ने सभी कॉलेजों को नया ब्राउज़र भी डाउनलोड करने के लिए कहा है। वहीं बात कर लेते हैं, प्रोफेसर समन्वयक प्रोफेसर भूपेंद्र सिंह ने बताया कि शुक्रवार को दूसरी मेरिट के प्रवेश बंद हो चुके हैं। सोमवार सुबह विश्वविद्यालय ओपन मेरिट कॉलेजों को भेज देगा। छात्र छात्राएं कॉलेजों में खाली सीटों को देखते हुए अपनी लॉगिन आईडी से कॉलेज का नाम सेलेक्ट करके ऑफर लेटर का प्रिंट आउट निकालेंगे। इसके बाद संबंधित कॉलेज से उसे जमा करेंगे। तो ये अब तक की सबसे बड़ी अपडेट थी। परंतु बात रहा रिजल्ट का, तो ये कहीं ना कहीं अन्याय हो रहा है सेकंड ईयर वो फ़र्स्ट ईयर वाले बच्चों के साथ, ठीक है। परंतु हम लोग प्रशासन यानी कि विश्वविद्यालय प्रशासन से रिक्वेस्ट करते हैं कि आज भी कुछ नहीं हुआ है, आज बारह बजे से पहले आप रिजल्ट प्रकाशित कर दो ताकि बच्चा बैक परीक्षा फॉर्म भर पाए, ठीक है। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि आपके यूनिवर्सिटी के प्रशासन के पास पहुंचे और उसे ये सुनाई दे कि फर्स्ट व सेकंड ईयर वाले बच्चे बहुत परेशान चल रहे हैं, क्योंकि यदि मान के चलो उसके किसी पेपर में बैक लग जाते हैं या अपने वो रिजल्ट से असंतुष्ट है, तो अभी वो बैक परीक्षा फॉर्म भर के अपना रिजल्ट सुधार सकते हैं। परंतु यदि ये फॉर्म नहीं भर पाते तो आगे यदि ऐसा कुछ होता है तो उसे इंतज़ार करना होगा। इस एक तो आपका सेशन पीछे चल रहा है, ऊपर से इंतज़ार करना होगा। कहीं ना कहीं ये सामंजस्य की स्थिति बनी हुई है। तो हम लोग कहें कहते हैं ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। कोई अपडेट आता है आपके यूनिवर्सिटी से तो हम लेके बहुत जल्द आ रहे हैं। Thanks for watching, bye bye, take care, जय हिंद दोस्तों।